जय हिंद दोस्तों, Central University of Allahabad Prayagraj में आपके इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के एडमिशन शुरू हो चुके हैं। इस वीडियो में आपको step by step complete online form fill up करने का प्रोसेस दिखाऊंगा, कैसे अपना ऑनलाइन फॉर्म आपको फिलअप करना है बिना किसी गलती की। इसके लिए ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में आपको रजिस्ट्रेशन से प्रिंट तक का कंप्लीट प्रोसेस दिखाऊंगा, कैसे अपना ऑनलाइन फॉर्म आपको फिलअप करना है बिना किसी गलती के। उससे पहले मैं आपको कुछ इसमें बेसिक जानकारी दे दूँ। आपसे रिक्वेस्ट, आप वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहें। जैसे कि जो आपके फॉर्म है आज से ही शुरू हो चुके हैं, ग्यारह जून से आपके फॉर्म शुरू हो चुके हैं। एक जुलाई दो हज़ार बाईस लास्ट डेट रखी गई है। अगर आप एल एल बी में थ्री ईयर का कोर्स करते हैं तो general O B C W S के लिए आठ सौ रुपये फीस रखी गई है, एस सी एस टी के लिए चार सौ रुपये फीस रखी गई है। अगर आप अदर्स कोर्स करते हैं तो उसमें आपकी general O B C W S के लिए सोलह सौ रुपये फीस रखी गई है, एस सी एस टी के लिए आठ सौ रुपये फीस रखी गई है। और जो आपकी एग्ज़ाम डेट है जुलाई के लास्ट वीक में आपका एग्ज़ाम है होगा। इसके लिए क्वालिफिकेशन की बात करें, कोर्स वाइज जो क्वालिफिकेशन रखी गई है, अगर आप M A, M S C, M M com करते हैं तो आपने बैचलर डिग्री कर रखी है। अगर आप L L B three year का कोर्स करते हैं तो आपने बैचलर डिग्री कर रखी है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। अगर आप एल एल एम करते हैं, पी जी कोर्स करते हैं तो आपने लॉ डिग्री कर रखी हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप बी एड करते हैं तो आपने बैचलर डिग्री कर रखी हो, पास अपेयर हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप एम एड करते हैं तो आपने बैचलर डिग्री कर बैचलर डिग्री कर रखी हो एजुकेशन बी एड के साथ, पास अपेयर हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप एम बी ए के लिए अप्लाई करते हैं तो आपने बैचलर डिग्री कर रखी हो। अगर आप प्रोफेशनल कोर्स के लिए तो इसके लिए आप नोटिफिकेशन चेक करेंगे। अब मैं आपको अप्लाई ऑनलाइन करके दिखाता हूँ कैसे अपना ऑनलाइन फॉर्म आपको फिलअप करना है। देखिए, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट है, इसका डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। पहले मैं आपको अप्लाई करके दिखाऊंगा, उसके बाद आपको अप्लाई करना है। उसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको कोर्स है वो सिलेक्ट कर लेना, जिस भी कोर्स के लिए आपने अप्लाई करना है। यहाँ पर सभी कोर्स आपको दिए गए हैं। जैसे कि मैंने एल एल बी के लिए अप्लाई करना तो यहाँ पर मैंने एल एल बी सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ से आपको प्रोसेड पर क्लिक करना है। जैसे ही आप प्रोसेड पर क्लिक करेंगे उसके बाद देखिए यहाँ से आपका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है। आज से ही आपके फॉर्म शुरू हो चुके हैं। एक जुलाई दो हज़ार बाईस लास्ट डेट रखी गई है। उसके बाद यहाँ से आपको रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ से आपको आपका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पर अपना नाम डालेंगे, जो भी टेंथ क्लास की मार्कशीट में आपका नाम हो वही नाम यहाँ पर आपको फिलअप करना है। उसके बाद अपने नाम को आप दोबारा से कन्फर्म करेंगे। उसके बाद अपने फादर का नाम आपको डालना है, जो भी आपके फादर का नाम यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है, जो भी आपके फादर का नाम है। उसके बाद आपके फादर का नाम आप दोबारा आई, उसके बाद अपनी मदर का नाम डालेंगे आप। उसके बाद यहाँ से आप नेशनलिटी सेलेक्ट कर लेंगे इंडियन। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद अपनी ईमेल आईडी डाल देनी है आपको। ईमेल आईडी को आप दोबारा से कंफर्म करेंगे। उसके बाद यहाँ से अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे, मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से अपनी डेट ओवर डाल देंगे, जो भी टेंथ क्लास की मार्कशीट में आपकी डेट ओवर थे वही डेट ओवर थी यहाँ पर आपको फिलअप करनी है, जो टेंथ क्लास की मार्कशीट में है।
उसके बाद यहाँ से प्रोसीड टू एप्लीकेशन फॉर्म पर आपको क्लिक करना है। देखिए जैसे ही आप प्रोसीड पर क्लिक करते हैं मेरा रजिस्ट्रेशन और सक्सेसफुली हो चुका है। आपके पास रजिस्ट्रेशन और पासवर्ड दोनों आ चुके हैं। उसके बाद आपको नीचे आना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ से लॉगिन पेज पर आप क्लिक करेंगे। जैसे लॉगिन पेज पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ से आपको जिसके लिए आपने अप्लाई किया उसके बाद प्रोसीड पर आपको दोबारा से क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से अपना लॉगिन आईडी डालेंगे और जो आपके पास पासवर्ड सेंड किया गया वो डालेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको लॉगिन पर क्लिक करना है।
भाजूँगे इधर
देखिए जैसे ही आप लॉगिन करते हैं उसके बाद यहाँ से आपको अपना कोर्स और स्टार्ट सेलेक्ट कर लेना है, जो अभी आपका कोर्स है। उसके बाद यहाँ से आप ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड ऑफलाइन जो भी आप देना चाहते हैं अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से एग्जाम सेंटर आपको सिलेक्ट करना है, जो भी एग्जाम सेंटर आप देना चाहते हैं। यहाँ पर सभी स्टेट में एग्जाम सेंटर दिए गए, अपने अकॉर्डिंग आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपका नाम दिखा देगा, आपके फादर का नाम, आपकी मदर का नाम। उसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ से अपना स्टेट डोमिसाइल सेलेक्ट कर लेंगे, जिस भी स्टेट से हैं आप, सभी स्टेट यूटी यहाँ पर आपको दी गई, अपने अकॉर्डिंग आप सेलेक्ट कर लेंगे। देखिए जैसे कि मैंने हरियाणा डाल दिया है। उसके बाद यहाँ से अपनी कैटेगरी आप सेलेक्ट कर लेंगे, जनरल कैटेगरी है। उसके बाद यहाँ से आप नीचे आएंगे, यहाँ से आप ई डब्ल्यू एस हैं तो यस नो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। Physically handicap P H candidate है तो यस नो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। आप सपोर्ट पर्सन हैं यस नो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। उसके बाद एन सी सी सर्टिफिकेट है तो यस नो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं आप। उसके बाद यहाँ से आप अपना आधार कार्ड नंबर डाल सकते हैं, ये मैंडेटरी नहीं है, अगर आप इसे ब्लैंक छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद यहाँ से पेरेंट की जो आपकी फैमिली इनकम है वो यहाँ पर आप डाल देंगे, जो भी अपने अकॉर्डिंग। उसके बाद माइनॉरिटी यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से आप कश्मीरी जो भी यस नो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। एम्प्लॉय हैं तो यस नो अपने अकॉर्डिंग करेंगे आप। उसके बाद मैरिड अनमैरिड है जो भी अपने अकॉर्डिंग आप सेलेक्ट कर लेंगे। हॉस्टल रिक्वायरमेंट यहाँ से आप यस नो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। उसके बाद आप पे कोई भी क्रिमिनल केस है तो यस नो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। देखिए उसके बाद जैसे ही आप नेक्स्ट करते हैं उसके बाद यहाँ से अपना कंप्लीट एड्रेस आपको डालना है, जो भी आपका कंप्लीट एड्रेस है। उसके बाद यहाँ से अपनी स्टेट आप सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी आपकी स्टेट यूटी है अपने अकॉर्डिंग यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है, यहाँ पर अपना डिस्ट्रिक्ट डाल देना है। उसके बाद पिन कोड नंबर डाल देना है। अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो यहाँ से सेम एक्स पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपको फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करना है। देखिए उसके बाद जैसे ही आप नेक्स्ट करते हैं उसके बाद यहाँ से अपनी क्वालिफिकेशन आपको डालनी है। पहले टेंथ क्लास की किस ईयर आपने टेंथ क्लास पास किए, यहाँ पर अपने कोडिंग आप सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आप name of the institute board का नाम डाल देंगे। यहाँ पर टेंथ क्लास का रोल नंबर आपको डालना है। उसके बाद यहाँ से आप ग्रेड सिस्टम परसेंटेज जो भी अपने कोडिंग यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे परसेंटेज है तो यहाँ पर, उसके बाद यहाँ पर आप नेक्स्ट मार्क्स और टैक्स मार्क्स यहाँ पर डाल देंगे। परसेंटेज यहाँ पर खुद उठा लेगा आपकी। उसके बाद यहाँ पर आपकी ग्रेड आ जाएगी। उसके बाद यहाँ से अपनी प्लस टू डिटेल आपको डालनी है, किस ईयर आपने प्लस टू पास की, यहाँ पर अपने कोडिंग आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद name of the board university का नाम यहाँ पर डाल देंगे, रोल नंबर यहाँ पर डाल देंगे। उसके बाद यहाँ से अपने कोडिंग आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से maximum mark of tax mark percentage उठा लेगा आपकी खुद ये।
उसके बाद यहाँ से अपनी ग्रेजुएशन डिटेल आप डालेंगे, पास अपेयर जो भी अपने अकॉर्डिंग, अगर आप अपेयर हैं तो अपेयर पर क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेंगे जो भी है। उसके बाद यहाँ से इंस्टीट्यूट का नाम डाल देना है। उसके बाद यहाँ से ग्रेड रोल नंबर यहाँ पर डाल देंगे। उसके बाद यहाँ से आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद जैसे ही आप नेक्स्ट करते हैं, देखिए उसके बाद यहाँ से आपको अपना फ़ोटो है वो अपलोड करना है। मैक्सिमम साइज रखा गया अस्सी के बी। उसके बाद यहाँ से आप अपने सिग्नेचर अपलोड करेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। देखिए जैसे ही फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करते हैं उसके बाद आपका फॉर्म वो कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद आपके फॉर्म का आपको प्रीव्यू दिखा देगा, जैसे कि कोर किस कोर्स के लिए आपने अप्लाई किया। जैसे मैंने एलएलबी कोर्स के लिए अप्लाई किया है। ऑनलाइन तरीके से आपको एग्जाम देना है। एग्जाम सेंटर यहाँ पर आप चेक कर लेंगे। उसके बाद स्टेट आप सेलेक्ट कर लेंगे, कैटेगरी आप। उसके बाद यहाँ पर आपका फ़ोटो दिखा देगा, सिग्नेचर दिखा देगा। उसके बाद नीचे आएंगे आप, यहाँ पर आपके आपका नाम, फादर नेम, मदर नेम। उसके बाद यहाँ से आपका कंप्लीट एड्रेस आपको दिखा देगा। उसके बाद नीचे आएंगे आप, यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ आप चेक कर लेंगे। उसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ पर अपनी क्वालिफिकेशन जो आपने डाली टेंथ क्लास की, प्लस टू की, ग्रेजुएशन की, यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग आप चेक कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से I agree पर आप क्लिक करने हैं। देखिए अगर आप कुछ भी एडिट करना चाहते हो तो यहीं से एडिट कर सकते हैं आप। इसके बाद कोई एडिट नहीं कर पाएंगे। कुछ भी एडिट करना तो यहाँ पर आप मॉडिफाई पर क्लिक करेंगे। अगर आपको कोई भी एडिट नहीं करना तो यहाँ से सिंपली आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे उसके बाद थोड़ा आपको वेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से अपनी फ़ीस आपको पे करनी है। ऑनलाइन तरीके से आपको फ़ीस पे करनी है। यहाँ पर ऑनलाइन पेमेंट पर आप क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, देखिए जो इसमें आपकी फ़ीस लगेगी टोटल आठ सौ रुपये इसमें आपकी फ़ीस वो लगेगी। उसके बाद यहाँ से पे ऑनलाइन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही पे ऑनलाइन पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपको रीडायरेक्ट कर दिया जाता है पेमेंट के ऑप्शन पर। यहाँ पर अपनी फ़ीस आपको पे करनी, जैसे चाहे वैसे अपनी फ़ीस यहाँ से आप पे कर सकते हैं। जैसे कि मैंने नेट बैंकिंग से करनी तो यहाँ से नेट बैंकिंग आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से अपना बैंक सेलेक्ट कर लेंगे, State Bank, ICICI Bank, HDFC, Kotak, Axis, जो भी अपने अकॉर्डिंग आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से मेक पेमेंट पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही मेक पेमेंट पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद थोड़ा आपको वेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से अपनी यूज़र आईडी डालेंगे और पासवर्ड डालेंगे और लॉगिन पर क्लिक करके अपनी फ़ीस आपको पे करनी है। देखिए उसके बाद जैसे ही अपनी फ़ीस पे कर देते हैं उसके बाद यहीं से अपना प्रिंट आउट निकाल के अपने पास रख लेंगे आप फ्यूचर के लिए। ऐसे अपना ऑनलाइन फॉर्म आपको फिलअप करना है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेना फ्यूचर में ऐसी कोई अपडेट पाने के लिए। आज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं इसे नेक्स्ट वीडियो में।